हेलो दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है अभिनंदन है आशा करता हूं कि आप खुश हो आपका परिवार खुश हो किसी ने खुब कहा है इतना खुश रहो इतना खुश रहो कि दुनिया पागल हो जाए कि दुनिया पागल हो जाए और आपसे कहने लगे इसे किस बात की खुशी है तो मैं आप आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि सागवान का पेड कैसा होता कितना बड़ा होता है उसकी पत्तियां कैसी होती है उनका आकार कैसा होता है ये पेड कितने समय तक जीवित रह सकते हैं इनकी लकडियां कैसी होती है कितनी मजबूत होती है हलकी होती है या भारी होती है और ये किस प्रकार से रद्धी करते हैं इनकी रद्धी की जो गत्ती होती है वो और किस प्रकार से होती है है और इसी तमाम जानकरियें मैं आज आपको इस वीडियो में बताने बाला हूं तो एक बार फिर मैं आपका यस YouTube चैनल पर स्वागत करता हूं अभी नंदिं करता हूं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो चलिए मैं आपको सागवान की पेड के पास ले जाता हूं सागवान के बारे में जानकर के बताने के लिए तो चलते हैं यह दखिए यह चारों एक पेड़ से ही निकले हुए हैं देखिए दो से तीन पेड़ एक ही जगा पी इस ते थे और इसकी लगड़ी देखिए आप कितना मजबूत हो रही है कितना बड़ा पेड़ है आप इसका लंबाई देख सकते हैं यह बहुत उंचा है लगबग 80-90 फीट लंबा ह हो सकता है सागवान के लंबा इतनी होती है maximum असी से लगा कर सो फीट तक कोई भी सागवान हो सकता है अगर वह सीधा ग्रो करता है तो यह देखिए दोस्ता कितना लंबा पेड़े यह वहां तक नजरे भी नहीं जारी जिना लंबा पेड़े यह देखिए अगर कोई पेड़ टेड़ा चलता है तो वह इतना व्रद्द्र नहीं कर पाता 80-40 फूट लंबा वो नहीं हो पाता क्योंकि वह टेड़ा चलता है फिर उसकी जो लंबा होने एसमें समर्थ नहीं हो पाता है लेकिन पेड़ सीधेशाальным जलते हैं उनका दो उनकी लंब उपर चला जाल है और इसी कि सब्सक्राइब पर फाल ने उपर पेड़ लंबे पर प्यड़ सागमान की होते हैं आगर आप इनकी लकड की बात करें नकी लकडी जो होती है गतना तो बहुत बड़ा होता है मोटा होता है और इनकी लकडी मजबुत होती है हलकी होती है मजबुत होती है लेकिन हलकी होती है और इनकी जो लकडी बहुत समय तक टिका होती है गर आप इससे कुछ कोई सामगरी बनाते हैं तो वह सामगरी बहुत बहुत समय तोष्ट चलने वाली मोड़ Čटी ओो और कहीं तो सागवां की खेते भी कि जाती है भारत केने कराज्यों के हैं मैं आपको उनके बारा मिने बताऊंगा है य। आपको सारी जानकार prior smash ये दो कि यहMusikें यहापर दो-तीन शाक्राइस निकली हुई तना है यह कि दो तीन पेड़ है एक पेड़ के दो भाग हो गए एक वहां जा रहा दोनों सीधे चल रहे सीधे चलने के बावजूद भी दोनों की लंबभई बराबर है अगर इसी धर चलेगा तो अच्छी से ग्रोड़ करेगा और उसी चाहिए लगपग सी सनावी फीट तक आसला इसे ग्रोड़ कर सकेगा अगर आप इनकी पत्तियों की बात करें तो इनकी पत्तियां बहुत बड़ी होती है यह देखें इतनी ब इनके अंदर कीड़े लग जाते हैं वो कीड़े इन पत्तियों को काट करकर बिल्कुल नस्ट कर दते हैं यह तो अभी कम है किसी समय तो यसा हो जाता है कि इन पत्तियों को पुरी तर नस्ट कर दे जाता है कि वहले यह शाका बजती है और यह सारी पत्तियां खत्म हो जाती है यह कड़ार किया गया कड़े अपना पेड़ भरते हैं पतियों से ऊसारी पत्या नस्ट रजाते लेकिन कुछ समय बाद फिर अपने सिस्टम से इन पत्यों को आपस ग्रो कर लेता है यह जो पेड़ होते हैं यह वश्बर चलने वाले पेड़ होते हैं वर्ष भर उनकी पत्तियां आती रहती है जाती रहती है यह चलता रहता यह सिस्टम कि देखिए कि यह कितनी बड़ी-बड़ी पत्तियां कि इसी पत्तियां किसी और पेड़ की बहुत काम होती है इसी पेड़ की पत्ति सबसे बड़ी होती है पेड़ों में देखे तो यह देखिए आप देख सकते हैं कितनी बड़ी-बड़ी पत्तियां है यह मैं आपको और पास से बताता हूं कि यह अभी फिलहाल सारी पत्तियां क्यूड़ों ने खराब कर दिये तो आपको मैं अच्छी पत्तिय दिखाने पाऊंगा कि यह देखिए कि यह इसका चोटा से पेड़ों निकल रहा है यहां से दिरे दिरे इनके देशा ही लंबा हो जाएगा बहुत उच्छा ही तक व्रद्धी करेगा और यह भी लगपग सोब फूर तक अस्सी फूर तक आसानी से ग्रो कर सकेगा यह देखिए कि इतना अच्छा न जा रहा है यह और यह बहुत घंए भी होते हैं कहीं के जगों पर इंकी पत्तियां होती यह घंए इनकी पत्तियों की वज़े से ही होते हैं कि इंकी पत्तियां ही इतनी बड़ी होती है तो बहुत चारा च्छे तरक कवर कर लेते हैं यह द कि अगर आप इसको हाथ से ऐसे इसकी जो कोश्य का पित्ती होती उसको खटाने का प्रयास करेंगे तो अंदर से जो ये हरा हरा जो परत दिखाई देरी आपको इससे परता चलता है कि ये पेड़ अभी इसका जीवन भी चल रहा है अगर आपको चेक करना है कि ये पेड़ मर चुका है या फिर चल रहा है तो आप ऐसे चेक कर सकते हैं असानी से अगर ये सुका होगा तो इसके अंदर कोई भी ऐसा हरा पधार्थ नहीं होगा मतलब हरा हरी परत इसके अंदर नहीं दिखेगे अगर ये पेड़ सुका होगा तो देखेए इनकी चाला ही बहुत मजबुद होती है इनको असानी से हटा भी नहीं सकते हैं अधिए हट बिन रही है हातों से तो ये इसकी पत्ती है ये दिखेए किड़ों ने पत्ती का क्या हाल कर दिया विल्कुल तरह से इसको उस तरह से खत्म कर दिया योड़ें पत्ती उपर राच करते हैं जब पत्ती सुख जाती है तो ऐसे दिखती है बिल्कुल दिखेए सुखने के बाद भी आसानी से टूटती नहीं है अगर इंकी पत्ती ही इतनी मजबुद होती है तो सोचिए पेड़ का तना कितने मजबुद होगा लकड़ी कितनी मजबुद होगी अगर आप इसको तोड़ने का प्रयास करेंगे तो असानी से टूटती भी नहीं है इंको तोड़ने के लिए बहुत ताकत की जिरूत होती है कि इतना प्रयास करने के बाद भी टूटी नहीं है सोचिए आपके कितना मजबुद पेड़ होगा यह इन पेड़ों की खास बात यह है कि यह पेड़ हमेशा कि ग्रोव करते रहते हैं चाहे पानी रहे या न रहे पर यह पेड़ हमेशा रहेंगे कि जो ग्रोव करने के शमता है वह अच्छी है अच्छी तरह से ग्रोव कर लेते हैं अपनी जड़ों के मलबूते पर और यह अपने आपको इंची भी तरकते हैं इनकी जड़ी तो इनके जड़ें तो बहुत अंदर तक फैली हुई होती है अगर यहां पर जड़ें निकलती तो मैं आपको बताता लेकिन अभी ऐसा अधिया इनकी जड़ें जो होती है वह इतनी जड़ें भी इनके तरह जैसी मजबूत और मोटी होती है यह तो आप जड़ को भी आसना इसे निकाल नहीं सकते हैं वेसे तो जड़ों को कोई निकालता नहीं है लेकिन अगर इंकी जड़े आप नहीं निकालेंगे तो यह फिर से अपने आप ग्रो कर लेंगे और फिर एक नया पेड़ बना लेंगे लेकिन इनको बड़ा होने में समय लगता है लगबग 10-12 साल में यह पेड़ पुरा 80-90 फिट लंबा बनकर तयार हो जाता है बहुती दीमी गति से ग्रो करते हैं उनको ग्रो करने में समय लगता है जैसे इस पेड़ को तक बख 12-13 साल लग जाते हैं इसको इतना बड़ा होने में और फिर एक निश्चित समय के बाद इनको जो गति होती हो रुख जाती है और फिर धिरे यह बुड़ावे की तरफ चल जाते ब और समय आने पर यह सूख जाते हैं सब की आयों निशित होती है कि सब समय आने पर सूख जाते हैं तो दोस्तों आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया होगा प्लीज लाइक और कमेंट्स कीजिएगा अगर आपको कोई भी इस सम्बंदित प्रस्न पूछना हो तो मैं आपका उत्तर देने के लिए हमेशा दत पर रहूंगा धन्यवाद दोस्तों फिट में लेंगे अगले वीडियो में किसी वर पेट के साथ